आज मैं आप सभी के लिए नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जो बिल्कुल यूनिक है और उसके साथ में चटनी की भी रेसिपी लेके आई हूँ। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? Shashi's Tadka Kitchen में मैं शशि आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप सभी के लिए मटर से बनने वाला बिल्कुल न्यू तरीके से नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो गाइस, सबसे पहले हमें एक यहाँ पर पतीला या बर्तन ले लेना है और एक कटोरी भर करके मैंने यहाँ खट्टी दही ले लिया है। ध्यान रखिएगा सभी चीज़ों को हम एक कटोरी से ही नाप करके लेंगे।
सबसे पहले हमें
दही को अच्छे से फेंट लेना है। उसके बाद हम एक कटोरी यहाँ भर करके बेसन लेंगे और जिस कटोरी से बेसन नापा है उसी कटोरी से हम सूजी ले लेंगे और उसी कटोरी से हम एक कटोरी भर करके ताज़े हरे मटर ले लेंगे। तो दही में सूजी और बेसन दोनों मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पर एक कटोरी भर करके मैंने हरे मीठे मटर ले लिए हैं। तो हमें इस मटर को मिक्सी ग्राइंडर में डाल करके ग्राइंड करना है। तो पहले हम मटर को ग्राइंड कर लेते हैं, उसके बाद सभी सामग्री हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है इसको फ्लेवरफुल यानी tasty बनाने के लिए चार पाँच कली लहसुन और दो लाल मिर्च और छोटा टुकड़ा अदरक का। तो मटर के साथ ही हमें डाल करके इन सबको भी पीस लेना है। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जितना आपको पसंद हो उसी हिसाब से आप लाल मिर्च या हरी मिर्च भी डाल सकते हैं इसमें। तो बिना पानी डाले ही हमें इसे पीस करके ले लेना है पेस्ट जैसा। तो ये देखिए मटर हमारे ताज़े थे तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी और ये पीस करके अच्छे से तैयार हो गया है। तो जो हमने मटर पीसे हैं तो इसमें सूजी और तो इससे भी उसी में मैं डाल दूँगी। और यहाँ पर देखिए नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे। तो डेढ़ tblsp मैंने नमक डाल दिया है और हाफ tblsp चीनी डाल दिया है। चीनी आप नहीं डालना चाहते हैं यानी मीठा आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। दो tblsp मैंने इसमें डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। अब हमें थोड़ा सा पानी लगेगा यानी वन फोर्थ कप के करीब पानी लगेगा। सूखा बैटर लग रहा है मुझे तो, तो अभी पाँच मिनट फूलने देंगे बैटर को। और गैस पर मैंने कढ़ाई में एक गिलास पानी डाल करके एक स्टैंड डाल दिया है उसमें और कवर करके मैं पाँच मिनट गर्म कर लूँगी। तो जब तक पानी में उबाल आ रहा है तब तक हम यहाँ पर मोल्ड तैयार कर लेते हैं, यानी जिसमें हमें स्टीम करना है इस बैटर को डाल करके। तो वह उसमें मैंने थोड़ा सा तेल ग्रीस कर लिया है। अब यहाँ पर मैं इसमें
आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और वन फोर टी स्पून मैंने इसमें baking soda डाला है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आप चाहें तो इसमें इनो फुल सॉल्ट भी इसके जगह पर डाल सकते हैं। तो देखिए थोड़ा थोड़ा मैंने पानी डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर ली है। 1/4 cup मुझे पानी लगा है इसकी कंसिस्टेंसी ठीक करने के लिए। तो इस बात का ध्यान रखिए कि क्योंकि सूजी फूलती है तो इसकी बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरीके की होनी चाहिए। और डाल दिया है मोल्ड में और इसे थोड़ा सा टैप करेंगे। और देखिए जब तक बैटर तैयार कर रहे थे तब तक यहाँ पर मेरे पानी में उबाल आ चुका है। तो बस अब इसे कढ़ाई में हम सेट कर देंगे और एक थाली या प्लेट से कवर कर देंगे ताकि इसका जो स्टीम है बाहर ना निकले। तो इसे कवर करके 20 से 25 मिनट इसे स्टीम होने देते हैं। उसके बाद हम चेक कर लेंगे खोल करके। तो जब मैंने 25 मिनट बाद इसे खोला था तब ये थोड़ा सा कच्चा था, तो फिर से मैंने इसे स्टीम कर लिया है 5 मिनट के लिए। तो अब देखिए मैं नाइफ़ डाल करके इसे चेक कर लूँगी और ये परफेक्ट कुक हो चुका है। तो इसे मैं गैस का फ्लेम बंद करके उतार लूँगी। तो अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है हमारा नाश्ता तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं इसके साथ खाने के लिए। तो चटनी के लिए 1 tblspn मैंने फ्राई पैन में डाल दिया है तेल। तेल जैसे ही गर्म हो गया है तो 1 tblspn राई डाल दिया है और 1 tblspn जीरा डाल दिया है। तो चटक गए हैं दोनों चीज़ें। उसके बाद एक लाल मिर्च और 5-6 कली लहसुन, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और एक प्याज को इस तरीके से बारीक काट करके ले लिया है। और थोड़ा सा 2 चम्मच मैंने कच्चे मूंगफली ले लिए हैं, 6-7 करी पत्ते सूखे डाल दिए हैं और एक हरी मिर्च बीच से तोड़ करके डाल दिया है। तो इसे अब गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है अच्छे से। तो ये भून चुका है चटनी का सामग्री, तो इसे ठंडा होने देंगे। और तब तक देखिए मेरा जो नाश्ता है बन करके तैयार हो गया है। ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है बिल्कुल। तो आप चटनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर 1/4 cup दही ले लिया है मैंने और जो भून करके मूंगफली प्याज ये सब रखा है वो डाल दिया है। और 2 चम्मच यहाँ पर नारियल बुरादा ले लिया है वो डाल दिया है। और 1/4 cup मैंने हरा धनिया डाल दिया है। नमक स्वाद के अनुसार ये सभी डाल करके हम इसे grind कर लेंगे। तो चटनी हमारा पीस करके तैयार हो गया है। अब इसमें तड़का लगा लेते हैं। तो तड़के के लिए मैंने आधा छोटा चम्मच सरसों का तेल डाल दिया। तेल जैसे ही गर्म हो गया है तो हाफ tblsp राई दाना, हाफ tblsp जीरा और करी पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च और 1/4 टीस्पून हींग। तो ये सभी डाल करके चटनी में तड़का लगा लेंगे। तो अब उसी पैन को मैंने ले लिया है। अब हम ढोकले के लिए तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर उसी पैन में मैंने डाल दिया है मूंगफली का
तेल। जैसे ही गर्म हो गया है तो उसमें हाफ tblsp जीरा, हाफ tblsp राई दाना,
एक बड़ा चम्मच तिल और 2 हरी मिर्च को इस तरीके से मैंने काट लिया है और 2 लाल मिर्च ले लिए हैं। 8 से 10 करी लीफ ले लिया है और 1/4 टीस्पून हींग डाल दिया है और 1/4 cup मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब यहाँ पर आधा मैंने नींबू का रस ले लिया है, उसे भी डाल दिया है।
इसी स्टेज पर आप चाहे तो इसमें चीनी भी आधा छोटा चम्मच डाल दीजिए। मैंने बैटर तैयार करते वक्त डाला था आधा छोटा चम्मच, इसलिए मैं ज़्यादा मीठा नहीं डालूँगी। बस तो तड़के को अच्छे से उबाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हमें ढोकले के ऊपर तड़का लगा लेना है और ये देखिए तड़का हमारा लग गया है, तैयार हो गया है। धीरे धीरे ये सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा। पाँच मिनट बाद मैंने थाली में पलट लिया है और यहाँ देखिए आप सब देख सकते हैं कितना अच्छा जाली पड़ा है हमारा, सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। अब इसे मनचाहे पीस में कट कर लेंगे और सर्व कर लेंगे खाने के लिए। और देखिए प्लेटिंग मैंने कर ली है, चटनी मज़ेदार और चटपटा ढोकला तैयार है मटर का खाने के लिए। और कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है आप सब देख सकते हैं, कितनी अच्छी जाली इसमें पड़ी है, बिल्कुल सॉफ्ट और मॉइस्ट बना है। तो इसी तरीके की रेसिपी लेके आती रहूँगी, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।